हाई फ्रेंड्स इत्समीर यहर और समीज रवीरू में आपका स्वागत है गाईज आज हम करने विले एक भूती यूनिक और आसम प्रोड़क का रव्यू फ्रेंड्स यह mostly world के सबसे powerful pocket flashlight है जिसमें आपको 45 days तक का battery backup मिलता है साथी में यह completely waterproof है तो आप इसे rainy season में easily use कर सकते हो without any worry और गाईज इसमें आपको inbuilt type-c USB charging port मिलता है तो आप इसे बाहर से ही directly charge कर सकते हो no need to remove the cells और काफी सारे इसमें आपको features मिलते हैं जो आपको मैं बताने वाला हूँ तो चली हम अभी इसे detail में देख लेते हैं रिव स्टार्ट करने के पहले मैं योग मानस इस चैनल को shout out देना चाहूँगा इस चैनल पर मेरे friend Amit Singh जो की एक certified yoga teacher है वो proper yoga exercises की videos regularly upload करते हैं सो अगर आप yoga में interested हो तो आप इस चैनल को ज़रूर follow कर सकते हो और आपको इससे काफी मदद मिल सकती है इस torch का नाम है U-Torch Soften और इसका model है SP36 इसकी maximum output capacity है 6000 lumens और इसकी maximum battery backup है 45 days की इसमें आपको काफे सारे modes मिलते हैं लगबग 13 modes आपको इसमें मिलते हैं तो चली हम अभी इसे unbox कर लेते हैं इस इंपोर्ट करने में आपको कोई भी कस्टम का प्रॉप्लम नहीं होगा आपको इसे बेफिकर होके पॉचेस कर सकते हो तो आप देख सकते हैं यह सिंपल बॉक्स पैकेजिंग में आता है और इसे हम अभी ओपन कर लेते हैं तो सबसे पहले आपको यह user manual मिलता है जो कि English में है नेक्स्ट आपको यह type-c USB cable मिलती है जो कि काफी अच्छी quality की है देन आपको यह दो extra o-rings मिलते है waterproofing के लिए और यह काफी impressive लग रही है first look में तो चली हम अभी इसे detail में देख लेते हैं सबसे पहले इसके build quality की बात कर लेते हम quickly तो इसकी जो body है completely high quality aluminum alloy से बनी है and it looks very premium surface पर आप देख सकते हो काफी texture है और knurling भी की गई है आपको जो इसकी grip मिलती हो काफी अच्छी है यहाँ पर आप देख सकते हो fins भी दी गए है so इसका heat dissipation काफी अच्छा है मैंने इसे जितना भी use कि अभी तक यह बिल्कुल भी heat नहीं हुई है so it is very good यहाँ पर आपको यह multi function mode button मिलता है और इसमें आप देख सकते हो LED indicator है जिसमें आपको green LED मिलती है for normal functions और जब आप इसे charge करोगे तो यह red color में turn हो जाती है पिछे आप देख सकते हो यह charging port और यह properly sealed है एक type c usb charging port है front में आप देख सकते हो आपको 4 high power LED मिलते है जो की क्री के है और maximum capacity इसमें से आपको जो मिलती हो 6000 lumens की है इसको cover करने के लिए यहाँ पर आपको यह tempered glass दिया जाता है जो की काफी high quality का है importantly guys आप देख सकते हैं यह completely waterproof है यह IPX 7 rated है और इसे आप 1 meter तक underwater भी रख सकते हो तो यह काफी अच्छा add-on आपको मिलता है and finally guys आप देख सकते हैं यह काफी compact है size comparison में आप देखोगे तो यह Redmi Note 5 Pro से भी छोटा है and it is very compact so guys जैसे मैंने आपको बता है इसमें आपको काफी सारे modes मिलते हैं तो आपको यह सारे modes में explain नहीं करूँगा आपको इसके basic और important operations में बता देता हूँ तो सबसे पहला जो mode है वो है stapless dimming तो आप इस button को press करके रखते हो तो आप देख सकते हैं जो light का intensity है 0.5 lumens से लेकिए 6000 lumens तक gradually बढ़ता है और maximum output पे जाके यह रूख जाता है उसके बाद अगर आप इस button को फिस से hold करके रखते हो तो यह gradually decrease हो जाता है और 0.5 lumens पे आ जाता है आपको इस footage में इसका clear idea मिल जाएगा इसी mode में अगर आप किसी भी level पे रुख जाते हो before attaining the maximum capacity तो यह touch इस intensity पे fix हो जाता है और फिर से आप इसे एक बार click करते हो तो आप देख सकते हैं यह set mode में automatically पहुँच जाता है next important option है आप अगर off position में रहोगे तो इसे double click करने पे आप देख सकते हो यह maximum output पे पहुँच जाता है next mode है आप जब इस bright mode में रहोगे तो फिर से आप double click करते हो तो आपको strobe mode मिलता है और यह कुछ इस तरीके से दिखेगा next strobe mode में रहते हुए आप अगर इसे double place या फिर quickly press करते हो तो यह sos या फिर beacon mode में चला जाता है जो कि आप cycling के लिए use कर सकते हो अब इस button को quickly तीन बार press करते हो तो आप इसकी real time battery status देख सकते हो and finally guys अगर आपको इसको lock करके रखना है तो चार बार quickly press कीजिए इस button पे और आप देख सकते हो यह torch अभी lock हो गई है इस button को press करने से कोई भी problem नहीं होगा आपको अभी इसे फिर से unlock करना है तो आपको फिर से चार बार इसे quickly press करना होगा and there it is यह फिर से functional हो जाती है इसके अलगा guys आप इस manual में देख सकते हो आपको इतने सारे modes मिलते है जो कि आप easily adjust कर सकते हो reading this manual साथ में इसमें आपको thermal protection mode मिलता है जिसमें जब LED का temperature जादा हो जाता है तो यह automatically adjust करता है maintaining the brightness so guys इसका जो overall function है जो काफी अच्छा है मैंने अब तक किसी भी flashlight में इतने functions देखे नहीं है battery backup की बात करें तो आप इसे इस तरीके से open कर सकते हो और इसमें आपको 3 18650 batteries डलने है जो आपको online easily मिल जाएंगे इसे चार्ज करने के लिए आपको इस port में cable insert करनी है और अब देख सकते हो यह जो LED है यह rate color में turn हो जाती है इसे completely charge होने में लगबग 6-8 गंटे लग जाते है और एक बर completely charge होने पे इसकी जो battery capacity है वो कुछ इस तरीके से है full mode that is 6000 lumens में यह continuously 45 minute तक चलती है और इसकी जो range है वो लगबग 3.5 meters तक हो जाती है high brightness जो है that is 2000 lumens इसमें यह continuously पॉने 3 गंटों तक चलती है और इसकी range जो है वो लगबग 200 meter तक होती है medium brightness that is 1500 lumens उसमें यह 45 गंटों तक continuously on होती है और इस capacity pace की जो range है वो 60 meters तक आपको मिलती है next important mode जो है that is low brightness mode जो की हम normally torch के लिए यूस कर सकते है इस mode में यह लगबग 16 से 18 दिनों तक continuously on होती है और इसमें आपको 16 meter तक की range मिलती है so that is very impressive and finally जो moonlight mode जो 0.5 lumens का इसमें 45 दिनों तक continuously चल सकती है इस torch को guys मैं पिछले एक मैने से use कर रहा हूँ और इसे अब तक मैंने सिब एक ही बार charge किया है जब इसे first time unbox किया था और अब देख सकते हैं यह अभी बी चल रही है and it is going good so guys इसका जो battery backup है that is out of this world मैंने अब तक काफ़ी सारे flashlight यूज किया है 300 रुपए से लेके 30,000 तक but इतना battery backup मुझे अब तक किसी भी flashlight मैंने मिला तो चलिए अब यह उपको मैं इसका real world test बदा देता हूँ अब ए Most अब ए झाल झाल इस वीडियो में आप गाइस देख सकते हो यह एक 20 वैट का LED पैनल है और 350 स्कूर फिट का रूम है इस LED पैनल के ब्राइटनेस आप देख सकते हो और अभी में से स्विच आफ करता हूँ अभी आप देख सकते हो इस टॉच को मैंने उनकर के उपर डारेक्ट किया है और यह रिफलेक्ट हो रहा है और जो भी ब्राइटनेस आप देख रही हो इस रूम में यह बस इस टॉच के रिफलेक्शन की ब्राइटनेस है आप देख सकते हो गाइज इसका जो टर्बो मोडे काफी पावरफुल है आपने देखे इस टॉर्च का जो पॉफार्मनस है वो काफी अच्छा है बहुत पावरफुल टॉर्च है ये और आप इसे प्रोफेशनल पॉपस के लिए जरूर यूज़ कर सकते हो importantly आपको ये काफी लंबा बैटरी बैकप देती है and top of it आपको ये waterproofing के साथ मिलती है so ये एक complete package है जो आप पॉचेस कर सकते हो so guys आपका budget 4000 रुपे के अंदर है और आप एक premium high quality torch पॉचेस करना चाहते हो then you can certainly go for it I highly recommend this product so guys that was it from today's video I hope आपको ये पसंद आया होगा अगर आप इस चैनल पर नए हो then please click here to subscribe to this channel या फिर नीचे रेट बटन को click कीजे to subscribe to it and please press the bell notification icon तक कि मेरे अप्लोड के कि हर एक new videos अब तक पहुच सके thank you very much for watching this video